नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि हम हमको हमेशा बताते हैं कि कैसे आप अपने खोए हुए प्यार को या उस शख्स को जो आपसे मुंह मोड़ चुका है, आपसे दूर जा चुका है और आप उसको अपना बनाना चाहते हैं, तो वो कैसे करें, ऐसे नए-नए तरीके हम आपको बताते हैं। लेकिन आज जो विधि हम आपके लिए लेकर आए हैं वो बेहद ही आसान और साधारण है। जी हाँ, एक कागज़ और पेन के माध्यम से आप किसी को भी अपना बना सकते हैं। जी हाँ, एक कोरा कागज़ और पेन आपकी मदद कर सकता है आपके खोए हुए प्यार को आपसे मिलवाने के लिए, आपके उस शख्स को जिसने आपसे मुंह मोड़ लिया है, आपसे दूर चला गया है, सिर्फ एक साधारण सी विधि के ज़रिए। तो एक कागज़ और पेन के माध्यम से आप ये सब चीज़ कर सकते हैं, उस शख्स को अपना बना सकते हैं। इसके लिए सिर्फ आपको क्या करना होगा, आपको कोरा कागज़ लेना होगा, जैसा कि हम ये ले रहे हैं। तो ये कोरा कागज़ के माध्यम से आप चारों कोनों पर ओम लिख देंगे, जैसा कि ये मैं लिख रही हूँ। और एक मंत्र आपको लिखना है, ओम चंड चामुंडाय नमः। जी हाँ, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इस कोरे कागज़ का इस्तेमाल आपको कैसे करना है और जिसके ज़रिए आप अपने खोए हुए प्यार को पा सकते हैं, दूर हुए इंसान को अपने से जोड़ सकते हैं। तो ये कागज़ के चारों कोनों पर आपको ओम लिखना है और ये मंत्र आपको लिख देना है और उसके बाद आपको इस कागज़ को फोल्ड कर देना है। देखिए, बिल्कुल ठीक इस तरह से आपको इसको फोल्ड करना है। इसको फोल्ड करने के बाद आप इसको सिरहाने रखकर सो जाएं। बस इतना सा आपको करना है कि इसको सिरहाने रखकर सो जाना है। और जैसे ही आप अगले दिन उठेंगे तो आपको इस बात का पूरा ध्यान रखना होगा कि सूर्य उदय से पहले आपको जल्दी उठना होगा और उसके बाद नहा धोकर आप अपने पूजा स्थल पर जब पहुंचेंगे तो या तो एक दिए या मोमबत्ती के जरिए इस कागज को जला देना है जिस पर आपने उस शख्स का सोचकर चार बार ओम लिखा, उस मंत्र को लिखा। और जब ये कागज़ राख में तब्दील हो जाएगा उसके बाद उस राख को आप अपने हाथ में ले लेंगे और हाथ में लेने के बाद राख को रखकर आप अपने मन में उस शख्स के बारे में ध्यान करेंगे और जैसे ही वो शख्स आपके सामने आएगा आप उस पर तीन बार फूंक मारकर उसे जल में, बहते हुए जल में प्रवाहित कर देंगे। और बस इस साधारण सी विधि के ज़रिए वो शख्स आपका हो जाएगा जो आपसे मुंह मोड़ चुका है, जो आपसे दूर है। आप उससे मिलें या ना मिलें, लेकिन वो आपसे ज़रूर मिलना चाहेगा। लेकिन आपको इस बात का भी खास ध्यान रखना होगा कि कोई भी विधि जब आप करते हैं तो आपकी मंशा साफ होनी चाहिए, यानी गलत इस्तेमाल के लिए आप इस विधि का प्रयोग ना करें, क्योंकि गलत मंशा के साथ किया गया कोई भी कार्य कभी सिद्ध नहीं होता। तो अपनी मंशा को साफ रखें और अपने प्यार को आसानी से इस विधि के जरिए पा सकते हैं। लेकिन किसी कारणवश आप ये विधि नहीं कर पा रहे हैं या दूर बैठे हैं तो आप गुरु माता जी से भी संपर्क कर अपनी इस समस्या के समाधान को करवा सकते हैं सिर्फ एक फ़ोन कॉल के जरिए। तो जो कि आपके टीवी स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, इन नंबर पर आपको कॉल करना है और जीवन में जो भी समस्या आपकी चल रही है वो समस्या दूर हो जाएगी चुटकी में, मिनटों में। तो बस आपको ध्यान रखना है कि एकांत में ये विधि हो और साफ मंशा के साथ हो। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।